Challenges in SaaS deployment. Now students, अभी तक हमने ये देखा कि what SaaS, what, what good SaaS is providing. अब ये इसको जब भी हम, अ, किसी चीज का एनालिसिस करते हैं, खासतौर पे टेक्नोलॉजी डिसीजन का या, अ, ऐसे डिसीजन का जिससे बिजनेस इंपैक्ट होने का खदशा होता है, तो हमेशा हम या प्रो देखते हैं या कॉन्स, यानी, अ, हम ये देखते हैं कि इससे हमें क्या अचीव हो रहा है, यानी प्रो इसका फायदा क्या है। साथ ही साथ हम ये जरूर देखते हैं कि इसको यूज करने का क्या कोई नुकसान है। रीजन कि अगर नुकसान का एनालिसिस नहीं करेंगे तो we can not mitigate it, यानी हम नुकसान पे काबू नहीं पा सकते फिर। तो जहां पे सैस का बहुत बड़ा फायदा ये है कि ये आपको आपकी जो कॉस्ट है, ये कॉस्ट कटिंग में बहुत आपको हेल्प करता है और आपको मेंटेनेंस, जो, जो सर्विस की मेंटेनेंस है उससे बड़ी हद तक ना आपकी यू नो, अ, आपकी जो परेशानी है वो दूर हो जाती है। बिल्कुल वैसे ही इसको यूज करने के कुछ रिस्क भी हैं जो कि आपको समझना जरूरी है। जब आप खासतौर पे जब आपने अपना डेटा, अपने इमेजेस, अपनी चीजें किसी थर्ड पार्टी को देनी है, मतलब सबसे पहली चीज जो आपके दिमाग में आनी चाहिए, जो कि, अ, मुझे लगता है कि, अ, ओवरलुक होती है, वो ये है कि सैस के ऊपर ट्रांजिशन करते वक्त अमूमन लोग ये इग्नोर कर जाते हैं कि what they are agreeing to, मतलब वो क्या सिर्फ डाटा की माइग्रेशन, अ, बेसिकली आपको बता रहे हैं कि हम डाटा होस्ट करेंगे सिर्फ, या डाटा का जो राइट है, एक्सेस राइट है, वो भी उनकी ओनरशिप में है, यानी सैस सर्विस प्रोवाइडर की ओनरशिप में है, या डाटा चेंज करने की जो, जो प्रोविजन है वो भी क्या उनके पास है, एंड सो ऑन। सो मेरा कहने का मतलब ये है कि you, you need to know, you at least need to know कि आप क्या एग्री कर रहे हैं क्लाउड सर्विस प्रोवाइडर से, कि वो क्या चीज कर सकता है और वो क्या चीज नहीं कर सकता। क्योंकि at the end of the day आपने जो चीज दिमाग में रखनी है कि it is your data, data आपका है और डेटा आपका, डेटा कस्टमर का डेटा एक्चुअली आपके जो प्रोडक्ट हैं वो आपकी ओनरशिप में है। अगर आप सर्विस लेवल एग्रीमेंट या क्लाउड सर्विस प्रोवाइडर को ये प्रिविलेज दे रहे हैं कि वो आपकी चीजों को चेंज करे, तो you should know this thing up front, number one. Number two.
क्लाउड सर्विस में अमूमन ये होता है एज पर माय एक्सपीरियंस कि you plan to spend less, यानी आपके ख्याल में शुरू में आपको ये लगता है कि, अ, आप कम पैसे खर्च कर रहे हैं, लेकिन at the end of the day आप ज्यादा पैसे खर्च कर जाते हैं। अब आपके दिमाग में आ रहा होगा ये कैसे होता है। बड़ा टिपिकल सी एग्जांपल देता हूं आपको। सर्विस, एक सर्विस प्रोवाइडर है, वो ये आपसे कहते हैं कि जी हम आपको मंथली चार्ज करेंगे फॉर एग्जांपल दो डॉलर और आपको हम दस जीबी या एक्स जीबी स्पेस दे देंगे क्लाउड के ऊपर, जहां पे आप अपनी एप्लीकेशंस को, अ, यूज कर सकते हैं, अ, हम इंस्टॉल कर देंगे, आप यूज कर लें। अब ये तो हो गई अपफ्रंट कॉस्ट। एक होती है हिडन कॉस्ट, वो ये होती है कि कुछ दिनों के बाद वो ये कहते हैं कि जी अगर आपने सॉफ्टवेयर के अंदर कुछ एडिशनल चीज करनी है तो you need to pay us more. इसका मतलब ये है कि अगर वो आपसे, उनका एग्रीमेंट अगर आपसे पर यूजर का है, तो अगर हर यूजर को कोई additional feature for example use करना है, फॉर एग्जांपल मैं अगर माइक्रोसॉफ्ट वर्ड में, अ, ये फीचर लेके आना चाह रहा हूं कि I should be able to type for example in Urdu, तो कहेंगे जी कि हमने तो आपसे कॉन्ट्रैक्ट किया था, वो था कि जी हम आपको बेसिक सर्विस देंगे जो कि इंग्लिश में टाइप करने की होगी। Now since you are asking for more so pay us more. तो एक बेस कॉन्ट्रैक्ट है और उसके ऊपर हिडन चार्जेस हैं जो कि आपको यूजेज के ऊपर वो चार्ज कर रहे हैं। Number three, service level agreement जो है वो अमूमन सॉफ्टवेयर जब हम किसी को सेल करते हैं वो तो that's that's a standard thing कि हम एस एल ए साइन करते हैं, सर्विस लेवल एग्रीमेंट साइन करते हैं, क्योंकि, uh, we need to make sure कि कस्टमर जो है उसे पता हो कि कितने वक्त तक सर्विस फ्री है और कितने अरसे के बाद सर्विस का उसको पे करना है। नंबर वन। नंबर टू, क्लाउड में भी ये चीज उतनी ही वैलिड है जितनी एप्लीकेशन में होती है। रीजन कि जो क्लाउड है वो भी एक सर्विस ही है। आप, आप क्लाउड को एज अ सर्विस यूज कर रहे हैं, तो you should have a very crystal clear, very crystal clear contract with the service provider, जिसमें हिडन कॉस्ट अगर हैं तो वो लिखी हो, एक्सप्लिसिटली लिखी हो, ये ग्रे एरिया में ना हो, एक्सप्लिसिटली लिखी हो। क्योंकि देखें जो क्लाउड है ना उसका जो बेसिक बिजनेस मॉडल है ना वो होता है कि they charge you as per your usage. तो यूजेज को डिफाइन करना बहुत जरूरी है कि यूजेज को हमने, यानी how to manage that usage. तीसरी चीज देखें, ऐसा कभी भी नहीं होता या ऐसा कभी भी नहीं होगा कि आपने एक दिन ये डिसाइड किया कि हम हम क्लाउड पे माइग्रेट कर रहे हैं और कल सुबह आपके सारे के सारे सॉफ्टवेयर क्लाउड पे यूज होना शुरू हो गए। ऐसा नहीं होता। अगर आप क्लाउड सर्विस यूज भी कर रहे हैं तो there will be still a lot of softwares जो क्लाउड पे नहीं है। What does it translate to? It translate to कि अगर एक सॉफ्टवेयर को चलाने के लिए तीन सॉफ्टवेयर का चलना जरूरी था, तो उन तीन में से फॉर एग्जांपल दो तो क्लाउड पे मूव हो गए, एक अभी नहीं हुआ, तो then you need to bear the integration cost. Integration cost क्या है कि आपको टेक्निकल बंदे हायर करने हैं जो ये इंश्योर करें कि दो चीजें क्लाउड पे, एक आपके सर्वर से मिलके एक चौथे सॉफ्टवेयर को चलाएं, यानी integration cost of integrating the existing software applications into the cloud service. क्योंकि जो क्लाउड होता है वो आपको कुछ सर्विसेज देता है जिसको जिनको आप यूज कर सकते हैं to run your own software. तो ये चीजें या ये एस्पेक्ट आपको दिमाग में रखना बहुत जरूरी है। ये कुछ इसमें चैलेंजेस ऐसे हैं खासतौर पर डाटा के एक्सेस के, डाटा राइट्स के, कि जो अमूमन क्लाइंट कॉन्ट्रैक्ट में नहीं या ओवरलुक हो जाते हैं। रीजन बीइंग कि आप एक्चुअली अपना डाटा उनको दे रहे हैं under their protection, तो it has to be legally covered by all means.